मेरा नाम है पल्लबी और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि हर नया अपडेट और हर नया वीडियो आप तक पहुँचे वह भी बिल्कुल टाइम पे साथी मेरे वीडियो इसको लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि इन्फरमेशन जो है वह ज्यादा से ज्यादा लोगों तर पहुँच सके आज मैं आप सबसे बात करने वाली हूँ गायनसेट 5 mg टैबलेट के बारे में तो यह टैबलेट क्या है कब प्रिसक्राइब की अब देखते है उसी का एक फॉर्मन है और यह प्रोड़क्ट है मैंन का कैशिटीकल कमपनी का यह एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है मतलब दोक्टर के प्रिसक्रिप्शन के बगारे से लेना नहीं तो अब देखते है कि इसका कंटेंट क्या है गयनसेट 5 जो हर विमन की बॉड़ी में होता है और जो बहुत जरूरी होता है प्रेगनसी के लिए तो यह गाइनासेट 5-मज टब्रेट कौन-कौन सी ट्रीटमेंट में प्रिस्क्राइब की जाती है इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है एबनॉमल यूट्राइंग ब्लीडिंग की ट्र प्रिस्क्राइब की जाता है उसमें दिया जाता है साथी में इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है और साथ में इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है इसे प्रिस्क्राइब करने के लिए इसे दिया जाता है तो यह टैबलेट आपकी बॉड़ी में काम कैसे करती है यह टैबल अगर आपको एर्गिलर पीरिट्स के लिए दी है तो यह आपकी बाड़ी में आपका जो यूट्रस का लाइनिंग होता है उसको अच्छे से शेड करने में हेल्प करती है जिससे आपके पीरिट्स जो है वह रेगिलर आते हैं अगर आपको as a contraceptive के तो पे दिया गया है तो य इसकी वज़े से आपकी pregnancy जो है उसके chances कम हो जाते है साथी में यह tablet आपकी बाड़ी में जो गैनाड़ोट्रोपीन होर्मोन होता है जो की ovulation के लिए बहुत जरूरी होता है और pregnancy के लिए भी बहुत जरूरी होता है उस hormone की जगह occupy कर लेती है जिसकी वज़े से pituitary gland जो है वो होर्मोन रिलीज नहीं होता है गनाड़ोट्रोपीन तो आपका ovulation नहीं होता है साथी में आपके एग जो होते है वो भी डेवलप नहीं होते है और रप्चर भी नहीं हो पाते है जिसके वज़े से वहां पे भी pregnancy prevent की जा सकती है तो यह हो गया इसका contraceptive वाला यूज अगर आपको endometroasis की treatment में prescribe की गई है तो यह वहां पे आपका जो uterus का growth है uterus lining का growth है उसको slow कर देती है या उसको grow नहीं होने देती है जिसकी वज़े से आपके uterus के बाहर जो unusual tissue grow होता है endometroasis में वो नहीं हो पाता है वो prevent हो जाता है अब देखते हैं कि यह tablet लेने से आपको क्यों क होता है आपका breast tenderness आपको feel हो सकता है साथी में आपको dizziness मतलब चक्कर आ सकते है abdominal pain होता है heart pair में sweating हो सकती है breath shortness होती है मतलब बात करते वक सास फूलती है साथी में agnes आ सकते है weight loss होता है hair loss भी हो सकता है यह बहुत ही common side effects है इसके अलावा अगर आपको कोई और side effects दिखाई दे रहे है और वह बहुत दिनों से दिखाई दे रहे है तो आपको तुरंत डॉक्टर को consult करना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि यह tablet जो है वह आपको reaction दिखा रही है और आपको suit नहीं कर रही है तो यह tablet लेने चाहिए सबसे पहला जरूरी precaution है अगर आप pregnant है तो यह tablet आप ब लेवर का treatment चल रहा है अगर आपको diabetes है उसका treatment चल रहा है तो भी आपको डॉक्टर को consult कि यह tablet नहीं लेनी है साथी में अगर आपको माइगरेन की problem है और आपका medication चल रहा है तो भी आपको यह tablet दॉक्टर से पूछे बगएर नहीं लेनी है क्योंकि यह सारे जो treatments होते है उन जा रही है अगर आप contraception के तौर पर इस tablet को यूज करना चाहते है तो डॉक्टर को consult करना है आपको सबसे पहले डॉक्टर आपको बताएंगे कि आपको यह कितनी tablet लेनी है कब लेनी है कौन से डेसे start करनी है और यह सारी चीज़े आपका menstrual history लेके बताई जाती है इसलिए अपने मन से ना ले tablet को अगर आपको यह tablet hormonal imbalance के लिए दी जा रही है तो भी आपका dose का जो instruction है या amount है वो अलग-अलग हो सकता है नॉर्मली यह tablet जो है वो minimum 2.5 mg का dose दिया जाता है और maximum दिया जाता है 10 mg का dose दिन में एक tablet लेनी होती है यह दो tablet लेनी होती है यह भी doctor ही बतात है उसके बाद doctor को बताएंगे कि कितना tablet लेना है नॉर्मली यह treatment होती है वो 5 दिन के हो सकती है या 10 दिन की भी हो सकती है लेकिन अलग-अलग treatment में अलग-अलग dosage का amount होता है साथी में एक और बात होती है जब आप यह tablet लेते हैं hormonal imbalance के लिए या unusual जो आपको bleeding होती है hormonal imbalance की वज़े से उसकी वज़े से जब आप यह tablet लेते हैं तो हो सकता है कि आपके पीरेड डीले हो जाए नॉर्मली यह tablet जो होती है लास्ट पिल लेने के 15-20 दिन बाद आपको पीरेड आते है किसी किसी को जल्दी भी आते है लेकिन तुरंद पीरेड नहीं आते है तो अगर जोजने में आसानी होगी मेरे इस वीडियो से की गायना से टाबलेट कैसे काम करती है और उसके क्या क्या यूज़स है तो आज के लिए बस इतना ही मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नहीं इंफोमेशन के साथ और कुछ नहीं टॉपिक के साथ तब तक आप अपना ख्याल रखिए खुश रहिए मुस्कुराते रहिए बाई बाई